Hello everyone, I am Sarita Srivastava from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan. Now I am going to teach standard fifth Hindi. बच्चों, आज मैं आपको आपके पाठ्य पुस्तक मकरंद से पाठ तीन पढ़ा का प्रश्न उत्तर पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक है संतुलित आहार, संतुलित भोजन। आओ बच्चों, हम प्रश्न उत्तर देखते हैं। पाठ तीन, संतुलित भोजन। प्रश्न एक है बच्चों, उचित विकल्प के सामने सही का निशान लगाइए। क में प्रश्न है, पोषक तत्वों से भरपूर भोज्य पदार्थ क्या कहलाता है? तीन विकल्प हैं बच्चों, संतुलित भोजन, सामान्य भोजन, तैलीय भोजन। तो इसमें संतुलित भोजन सही होगा, तो हम इस बॉक्स में सही का निशान लगा देंगे। ख है, कार्बोहाइड्रेट किससे प्राप्त होता है? तीन विकल्प हैं बच्चों, घी से, दालों से, चीनी से। तो बच्चों, कार्बोहाइड्रेट चीनी से प्राप्त होता है, तो चीनी के आगे जो बॉक्स है उसमें हम सही का निशान लगाएँगे। ग में प्रश्न, प्रश्न ग में है बच्चों, किस तत्व की कमी से आंखें कमजोर होती हैं? तीन विकल्प हैं, प्रोटीन, वसा और विटामिन ए। तो बच्चों, आंखों की रोशनी कम होती है, आंखें कमजोर होती हैं, उसके लिए विटामिन ए तो आ, सही जवाब होगा। तो यहाँ पर विटामिन ए के सामने हम जो बॉक्स है उसमें ये सही का निशान लगाएंगे। घ में प्रश्न है बच्चों, हमें दिन भर में लगभग कितने गिलास पानी पीना चाहिए? विकल्प है आठ से दस गिलास, बारह से पंद्रह गिलास और दो से तीन गिलास। तो बच्चों, हमें दिन भर में आठ से दस गिलास पानी जरूर पीना चाहिए, इसलिए इसके आगे हम सही का निशान लगाएंगे आठ से दस गिलास के सामने। अब दूसरा प्रश्न है बच्चों, कौन सा पोषक तत्व किस भोज्य पदार्थ से मिलता है? यहाँ पोषक तत्वों का नाम दिया हुआ है और इधर भोज्य पदार्थ का कॉलम बना हुआ है बच्चों, तो इसमें आपको भरना है। यहाँ वसा है तो वसा के लिए हम मक्खन लिखेंगे, तेल में भी यह होता है, एक ही लिखना, एक लिखेंगे। कैल्शियम दूध, खनिज लवण पत्तेदार सब्जियां, विटामिन सी संतरा, विटामिन ए फल और विटामिन डी दूध।
अब बच्चों, प्रश्न उत्तर। प्रश्न उत्तर को हम कैसे कॉपी में बनाएँगे, कैसे अभ्यास पुस्तिका में बनाएँगे, ये हम देखेंगे बच्चों। आपका प्रश्न है कि नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क में प्रश्न लिखा हुआ है बच्चों, हमें संतुलित भोजन क्यों खाना चाहिए? उत्तर आप लिखोगे, क्योंकि संतुलित भोजन स्वास्थ्यवर्धक और पोषक तत्वों से भरपूर होता है। अब दूसरा प्रश्न ख, ख में है बच्चों, प्रोटीन का मुख्य स्रोत क्या है? तो उत्तर हम लिखेंगे इस प्रकार, दूध, दही, अंडा, मांस और दाल प्रोटीन के मुख्य स्रोत हैं। ग में प्रश्न है, विटामिन ए और बी की कमी से कौन-कौन से रोग हो सकते हैं? उत्तर है बच्चों, विटामिन ए की कमी से आंखों की बीमारी और संक्रामक रोग होते हैं तथा विटामिन बी की कमी से जीभ में छाले पड़ने जैसा रोग होता है। अब है बच्चों प्रश्न घ, <clears throat> संतुलित भोजन किसे कहते हैं और संतुलित भोजन के प्रमुख तत्व कौन-कौन से हैं? इसमें दो प्रश्न दिया हुआ है बच्चों। अब हम पहले प्रश्न को लिखेंगे कि संतुलित भोजन किसे कहते हैं। बच्चों उत्तर लिखोगे कि भोजन के प्रमुख पोषक तत्व जो हमारे शारीरिक विकास में मदद करते हैं, उचित मात्रा में मौजूद हो, वह संतुलित भोजन कहलाता है। और दूसरा खंड है प्रश्न का कि संतुलित भोजन के प्रमुख तत्व कौन-कौन से हैं, तो लिखेंगे यहाँ पर संतुलित भोजन के प्रमुख तत्व प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, विटामिन, वसा और खनिज लवण हैं। तो इस तरह से आप <clears throat> ये दो प्रश्नों का उत्तर हम इस तरह से लिखते हैं। अब है अंगा में प्रश्न बच्चों कि हमारे शरीर के लिए कैल्शियम और फास्फोरस क्यों जरूरी है? उत्तर लिखेंगे कि क्योंकि कैल्शियम और फास्फोरस दांत और हड्डियों को मजबूत रखते हैं। ये इसका उत्तर हो गया बच्चों। इस तरह से आप प्रश्न का उत्तर अपनी अभ्यास पुस्तिका में बनाओगे। धन्यवाद।